दोस्तों अगर आप एक एयरटेल का सिम कार्ड यूज करते हैं और आपका इंटरनेट कुछ दिनों से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स दे रहा है तो आज के वीडियो आप पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देख लेना। आज के इस वीडियो में आपको एक ऐसी पिन की सेटिंग बताने वाला हूं जिसका यूज करने के बाद आप अपने इंटरनेट की स्पीड को डेफिनेटली इंक्रीज कर सकते हो। एंड साथ ही साथ दोस्तों अगर आप कोई भी ऑनलाइन गेम खेलोगे तो वहां पर आपको पिंग प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको लाइव प्रूफ स्पीड टेस्ट करने के साथ साथ दिखाया हूँ, तो आपको वीडियो को पूरा जरूर ध्यान से देखना है, वीडियो को जरा सा भी स्किप नहीं करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं अपना क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेता हूँ एंड यहाँ पर मैं टाइप कर लेता हूँ फास्ट डॉट कॉम। तो दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे जो मेरी यहाँ पर डाउनलोड स्पीड आ रही है, आप यहाँ पर देख लीजिए ट्वेंटी वन थर्टी सेवन, आप यहाँ पर देख लीजिए थर्टी एट, जो कि काफ़ी अच्छी डाउनलोड स्पीड आ रही है। Forty two M B P S आप यहाँ पर देख सकते हैं, forty four M B P S. तो दोस्तों आपके भी फ़ोन में कुछ इस तरीके की इंटरनेट स्पीड को बढ़ाना है तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले आपको चले जाना है सेटिंग्स में। दोस्तों सेटिंग्स में जाने के बाद वहाँ पर आपको SIM card and mobile network का जो ऑप्शन मिलेगा वहाँ पर आपको क्लिक करना है। वहाँ पर क्लिक करने के बाद आपका सिम कार्ड जो भी स्लॉट में होगा उसको सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद से आपको यहाँ पर एक एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन मिलेगा तो वहाँ पर आपको क्लिक करना है। वहाँ पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे जो भी आपने एपीएन सेट किया होगा यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो आपको करना क्या है, एक न्यू एपीएन को क्रिएट करना है। तो उसके लिए हम यहाँ पर प्लस बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म भरने के लिए पेज ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से आपको वीडियो को ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है, वीडियो को एकदम ध्यान से देखना है। मैं जो भी डिटेल्स आपको बताने वाला हूँ सभी डिटेल्स को एकदम same to same fill up करना है, तभी आपके फ़ोन में इंटरनेट स्पीड इंक्रीज हो पाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर टाइप करना है, यहाँ पर आपको लिखना है प्रीमियम, then आपको स्पेस लगाना है, आपको कैपिटल लेटर में लिखना है एपीएन, then आपको यहाँ पर लिखना है एयरटेल। दोस्तों आपको सेम टू सेम टाइप करना है। Then आपको एपीएन का एक ऑप्शन मिल जाता है, एपीएन में आपको यहाँ पर लिखना है अल्ट्रा, यहाँ पर आपको लिखना है बूस्ट डॉट एयरटेल, स्पेस लगा के आपको लिखना है प्रीमियम। आपको सेम टू सेम यहाँ पर टाइप करना है, आप यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए। तो आपको सेम टू सेम यहाँ पर लिखना है। उसके बाद से आप नीचे आएंगे, प्रॉक्सी को not set, port में आपको टाइप करना है eight zero eight zero. Then आपको यूजर नेम का एक ऑप्शन मिल जाता है, तो यूजर नेम में आपको यहाँ पर टाइप करना है एयरटेल, then आपको यहाँ पर लिखना है इंडिया, आपको इतना ही टाइप करना है। Then आपको पासवर्ड को not set छोड़ देना है। सर्वर में आपको टाइप करना है W W W dot Google dot com. Then उसके बाद से नीचे आएंगे तो एम एम एस सी को not set, M M S proxy को भी not set, M M S port को भी not set, M C C and M N C आपके फ़ोन में ऑलरेडी सेट होगा तो वही सेट रहने दें। Then आपको ऑथेंटिकेशन टाइप का एक ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आपको लास्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है जो कि पी ए पी और सी एच ए पी है। Then A P N type का एक ऑप्शन मिल जाएगा, तो एपीएन टाइप में आपको यहाँ पर लिखना है डिफ़ॉल्ट, then आपको यहाँ पर कॉमा लगाना है, then आपको लिखना है एस यू पी एल, आपको लिखना है एक्स सी ए पी, Then आपको लिखना है नेट, then आपको लिखना है एम एम एस। आपको यहाँ पर जो दोस्तों पांच एपीएन टाइप लिखना है। उसके बाद से नीचे आएंगे तो यहाँ पर एपीएन प्रोटोकॉल का एक ऑप्शन मिलेगा, तो इसको आपको I P V four slash I P V six को सिलेक्ट करना है। एपीएन रोमिंग प्रोटोकॉल में भी आपको I P V four slash I P V six को सिलेक्ट करना है। Then आपके पास एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट आ जाता है बेरर। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपका अनस्पेसिफाइड है तो उसे हटाकर आपके फ़ोन में जितने भी बेरर दिए होंगे सभी बेरर को सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों यहाँ से आपको थोड़ी सी भी गलती नहीं करना है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों ये सभी बेरर को सिलेक्ट करने के बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर एमवीएनओ टाइप को नॉन पर सिलेक्ट करना है एंड यहाँ से इस एपीएन को सेव कर लेना है। एपीएन सेव करने के बाद आप देखेंगे कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। तो सिंपल इस पर यहाँ पर एक बार क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में ये वाला एपीएन सेटिंग सक्सेसफुली एक्टिवेट हो जाएगा। दोस्तों एपीएन एक्टिवेट होने के बाद आपके फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट जरूर कर लीजिएगा। उम्मीद करता हूँ आपके भी फ़ोन में काफ़ी अच्छा खासा इंटरनेट स्पीड आ जाएगा। तो वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।